Hello friends, welcome to my channel. आज हम डबल XL size kurti की कटिंग करेंगे। तो इसके लिए हमने ढाई मीटर फैब्रिक लिया है और इस फैब्रिक की विड्थ है फोर्टी फोर इंच। तो सबसे पहले हमें फैब्रिक को ओपन करना है। तो इस तरह से पूरे फैब्रिक को ओपन करेंगे और दोनों की किनारियाँ मिला के इसको डबल फोल्ड कर लेंगे। तो इस तरह से देखिए हमने इसको डबल में रखा है। तो लंबाई में हमने इसको डबल फोल्ड किया है। अभी देखिए यहाँ पर इसका जो प्रिंट की डायरेक्शन है वो बैक साइड में उल्टी आई है। तो इसको हमें चेंज करना होगा सबसे पहले। तो इसके लिए हम इसको सेंटर से कट कर लेंगे। तो डबल फोल्ड करने के बाद सेंटर से इसको कट कर लेना है। इस तरह से दो अलग-अलग पीस करने हैं। उसके बाद हमें नीचे की फैब्रिक की डायरेक्शन सही करनी है। इस तरह से ऊपर की तरफ है इसकी डायरेक्शन। सेम इसी तरह से दूसरे पार्ट के भी फैब्रिक को हम डायरेक्शन देखते हुए सही तरह से रखेंगे। तो इस तरह से देखिए हमने डायरेक्शन चेंज कर लिया है दोनों फैब्रिक का। अभी हम इसको फोर फोल्ड करेंगे। तो पूरा फोल्ड नहीं करेंगे हम, थोड़ा ही फोल्ड करेंगे। तो इस तरह से हमने इसको यहाँ तक फोल्ड कर लिया है। और इस फोर फोल्ड की जो विड्थ है वो साढ़े तेरह इंच की हमने ली है। तो देखिए ये किस तरह से लेनी है। तो जितना भी आपका हिप साइज़ है उसको फोर से डिवाइड करना है और उसमें टू इंच मार्जिन ऐड करना है। तो यहाँ पर हिप साइज़ है फोर्टी सिक्स इंच, उसको फोर से डिवाइड करते हैं तो वो आ जाता है साढ़े ग्यारह inch, eleven point five inch plus उसमें टू इंच मार्जिन ऐड कर लेंगे तो वो आ जाएगा थर्टीन पॉइंट फाइव इंच, साढ़े तेरह इंच। तो इसके लिए ये हमने फोर फोल्ड साढ़े तेरह इंच का ले लिया है। अभी इसकी लेंथ लेंगे तो यहाँ पर ढाई मीटर कपड़े में इसकी लेंथ फिफ्टी इंच की आई है। तो यहाँ पर लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसकी लेंथ फोर्टी सेवन इंच की ले रही हूँ। तो फोर्टी सेवन इंच पे मार्क करके स्ट्रेट लाइन ड्रा कर लूँगी मैं। तो यहाँ तक इस कुर्ती की लेंथ रहेगी। तो अभी हमें इस पे मार्किंग करनी है। तो देखिए हमने इसको यहाँ तक फोल्ड किया है। अभी ये जो फैब्रिक बचा हुआ रहेगा वो हमारा स्लीव्स के लिए होगा। इसके लिए हमने इस तरह से इसको फोल्ड किया है कि स्लीव्स के लिए भी हमारा अच्छे से फैब्रिक निकल गया है। तो अभी हम मार्किंग करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमें सबसे पहले शोल्डर लेना है। तो शोल्डर मैं ले रही हूँ सेवन इंच।
तो शोल्डर 14 इंच है, उसका हाफ लेना है तो सेवन इंच हमने लिया है। अभी आर्म होल लेंगे तो जितना हम शोल्डर लेते हैं आर्म होल भी उतना लेना है, तो आर्म होल भी मैं ले रही हूँ सेवन इंच। इन दोनों पॉइंट्स को हम स्ट्रेट लाइन से जोड़ेंगे। अभी यहाँ पर हमें चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है, तो चेस्ट है 42 इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है साढ़े दस इंच। तो यहाँ पर हम चेस्ट लेंगे साढ़े दस इंच, तो यहाँ पर ही हमें साढ़े दस इंच पे निशान लगाना है। तो मार्जिन हम बाद में लेंगे, सबसे पहले जहाँ से हम फिटिंग करेंगे उस पर निशान लगाएंगे। अभी हम शोल्डर से कमर की लेंथ लेंगे, तो कमर की लेंथ आप 14 या 15 इंच ले सकते हैं, तो मैं यहाँ पर 14 इंच ले रही हूँ कमर की लेंथ। अभी हिप लेंथ लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ 21 इंच। अभी जहाँ पर हमने कमर लेंथ का निशान लगाया है वहाँ पर हमें कमर का फोर्थ पार्ट लेना है, तो यहाँ पर कमर है 38 इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है साढ़े नौ इंच। तो यहाँ पर हम कमर लेंगे साढ़े नौ इंच पे। अभी जहाँ पर हमने हिप लेंथ का निशान लगाया है वहाँ पर हिप का फोर्थ पार्ट लेना है, तो हिप है 46 इंच, उसको फोर से डिवाइड करते हैं तो वो आ जाता है साढ़े ग्यारह इंच। तो अभी हम यहाँ पर हिप के लिए निशान लगाएंगे साढ़े ग्यारह इंच पे। अभी हम इन तीनों पॉइंट्स को जोड़ेंगे। उसके बाद हम इसको यहाँ से नीचे तक स्ट्रेट लाइन से जोड़ेंगे। अभी ये जो फिटिंग लाइन है इसके बाहर से हम दो इंच का मार्जिन ऐड करेंगे। अभी इन पॉइंट्स को भी हम जोड़ेंगे। अभी हम आर्मोल ड्रा कर लेंगे, तो इस लाइन का हाफ लेना है और यहाँ से आर्मोल का शेप देना है, या फिर आप यहाँ पे वन इंच भी ले सकते हैं और इस तरह से आर्मोल का शेप दे देना है। अभी ये बैक का आर्मोल है। अभी फ्रंट के साइड के लिए हम वन इंच अंदर की तरफ इस लाइन को बढ़ाएंगे और इस लाइन को हम ऊपर की तरफ स्ट्रेट जोड़ेंगे। अब यहाँ से हम वन इंच लेंगे और आर्मोल का शेप देंगे। तो ये हमारा फ्रंट का आर्मोल है। अभी हम नेक की मार्किंग करेंगे, तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ थ्री इंच, तो यहाँ पर हम थ्री इंच पे मार्क करेंगे।
और नेक डीप मैं ले रही हूँ सिक्स इंच फ्रंट के लिए और बैक के लिए मैं ले रही हूँ फोर इंच। अभी हम फ्रंट नेक के लिए कर्व वी शेप ड्रॉ करेंगे और बैक के लिए हम राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे। तो मार्किंग हो गई है, अभी हम कटिंग करेंगे। सबसे पहले हम बैक नेक और बैक आर्मोल कट करेंगे। इस तरह से हमने कटिंग कर ली है। अभी ये जो साइड में बचा हुआ कपड़ा है इसमें से ही हम स्लीव्स के लिए कटिंग करेंगे। तो इस फैब्रिक को हम साइड में रखेंगे। अभी यहाँ से हमारा स्लिट रहेगा, हिप का पॉइंट है वहाँ पर, तो यहाँ पर हम कट लगाएंगे। अब यहाँ से फिटिंग रहेगी तो यहाँ पर भी हम एक छोटा सा कट लगा लेंगे। तो अभी इस तरह से हमने कुर्ती की कटिंग की है। यहाँ से हम फिटिंग कर लेंगे। तो आप चाहो तो यहाँ से हाफ इंच डिस्टेंस पे भी फिटिंग कर सकते हैं अगर आपको लूज़ पहनना है तो। अभी हम बैक पार्ट को थोड़ा सा साइड में कर लेंगे और फ्रंट पार्ट को फिर से फोल्ड करेंगे और फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग करेंगे। तो हमने फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर ली है। अभी बैक का पार्ट जैसा है वैसा ही फोल्ड करके रखना है। तो इस तरह से इस कुर्ती की हमने कटिंग कर ली है। अभी हमें स्लीव्स की कटिंग करनी है। तो ये जो साइड में बचा हुआ कपड़ा था इसी को हमने लिया है। तो देखिए इस तरह से डबल में है। अब इस तरह से इसको फोल्ड करेंगे तो ये फोर फोल्ड हो गया है। अभी देखिए परफेक्ट के लिए हमें क्या करना है, ये जो आर्मोल है इसको हमें मेजर कर लेना है। तो ये यहाँ पर ट्वेल्व इंच का आया है तो हम इसको भी ट्वेल्व इंच का ही फोल्ड करेंगे। तो इससे जो स्लीव्स का आर्मोल है वो कम नहीं पड़ेगा। तो अभी हम इसको ट्वेल्व इंच तक फोल्ड करेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने इसको ट्वेल्व इंच तक का फोल्ड कर लिया है। तो यहाँ तक ये हमारा फोल्ड है। अब यहाँ पर हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे और जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको कट करेंगे।
इस तरह से हमने स्लीव्स के लिए फोर फोल्ड में फैब्रिक निकाल लिया है। तो अभी हम इस पे मार्किंग करेंगे स्लीव्स के लिए। तो स्लीव्स की लेंथ हमने ली है फिफ्टीन इंच। अभी यहाँ पे ओपन साइड है, यहाँ से हम थ्री इंच पे मार्क करेंगे और इस तरह से हम स्लीव्स का शेप ड्रॉ कर लेंगे। अभी यहाँ पर स्लीव्स बॉटम लेना है तो वो मैं ले रही हूँ सेवन पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ेंगे। और स्लीव्स की कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पे dub XL size, double XL size के लिए ये कुर्ती बराबर आएगी। तो अगर आप डबल एक्सेल साइज़ या एक्सेल साइज़ पहनते हैं तो आप सेम मेजरमेंट से भी कुर्ती की कटिंग कर सकते हैं। ये कुर्ती आपको परफेक्ट आ जाएगी। अब यहाँ पर हम एक छोटा सा कट लगा लेंगे। उसके बाद हम स्लीव्स को ओपन करके रखेंगे। अब यहाँ पर हम हाफ इंच अंदर से फ्रंट का आर्महोल ड्रॉ करेंगे और इसकी कटिंग करेंगे। तो इस तरह से हमने स्लीव्स की कटिंग कर ली है। तो ये दो स्लीव्स है दोनों साइड के लिए। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you.